तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि मार्केट में काफ़ी सारे ऐसे चार्जर्स अवेलेबल हैं जो आपके स्मार्टफोन और पावर बैंक को चार्ज करते हैं। हर charger की अलग अलग कॉस्ट होती है और हर charger की अलग अलग रेटिंग होती है। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि जाइए जानना कि आपके charger की क्या रेटिंग होनी चाहिए और आपको कौन सा charger आपके लिए स्मार्टफोन या पावर बैंक के लिए सही है। तो इस वीडियो में हम यही सब जानेंगे। Hello friends, I am Indrajeet from TechQube and I hope that you all guys are doing very well. So आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि जो चार्जर्स होते हैं उनके स्पेसिफिकेशंस क्या होते हैं और कौन सा charger आपके लिए परफेक्ट रहेगा। अब देखिए, मार्केट में अगर हम चार्जर्स की बात करें, हम बहुत सिंपल टर्म्स में अगर बात करें तो 0.5 amp, 0.75 amp, 1 amp, 2 amp, 2.5 amp और अलग अलग, अब तो फास्ट चार्जर्स भी आ गए हैं, जैसे 9 वोल्ट चार्जर्स होते हैं और 5 वोल्ट जो चार्जर्स होते हैं, खैर वो हम डिस्कस नहीं करेंगे। तो जो अलग अलग चार्जर्स अवेलेबल होते हैं, आपको उसमें से कौन सा charger लेना चाहिए। जस्ट इन केस मैं एक फ़ोन का एग्जाम्पल देता हूँ, अपने फ़ोन का एग्जाम्पल देता हूँ। मेरे फ़ोन में 4000 मिली एम्प्स की बैटरी है। अब क्या होता है, मेरे को जो 4000 मिली एम्प our की बैटरी मिली है उसके साथ एक 2.4 या 2.5 एम्प का एक charger भी फ़ोन के साथ एज एन एक्सेसरी मिला हुआ है और उस charger से अप्रॉक्सीमेटली 3.5 से 4 आवर्स लग जाते हैं फ़ोन को फुल चार्ज होने में 0 से 100% में। अब क्या होता है कि कई लोग सोचते हैं कि हाँ, अगर वो आफ्टर मार्केट fast charger या इस टाइप का कुछ खरीद लेंगे तो उनका फ़ोन फास्ट चार्ज हो जाएगा। देखिए, मैं आपको बता दूंगा ऐसा कुछ भी नहीं होता है। जितना आपकी फ़ोन की इनटेक होती है वो हमेशा कांस्टेंट रहती है, चाहे आप कितना भी fast charger लगा लो, जितना टाइम उसने लेना है वो उतना ही टाइम लेगा। जैसे इन केस एग्जांपल लेते हैं, कोई एक फ़ोन है जिसमें 2000 मिली एम्प्स our की बैटरी लगी हुई है और उस फ़ोन के साथ एक 1 एम्प का charger आता है, नॉर्मल 1 एम्प का micro USB type का charger आता है, ठीक है। अब क्या होता है कि उस charger से वो फ़ोन अप्रॉक्सीमेटली 1 और 2 आवर्स में चार्ज हो जाता है। अब अगर आप उस फ़ोन के लिए 2 एम्प का charger यूज़ कर देंगे तो ये मत सोचिए कि आपका फ़ोन आधा ही एक घंटे में चार्ज हो जाएगा, क्योंकि फ़ोन की जो इनटेक है, जो charging कैपेसिटी की इनटेक है, वो 1 एम्प के लिए ही रिस्ट्रिक्टेड है। इसीलिए कंपनी ने 1 एम्प का charger प्रोवाइड किया है, वरना कंपनी खुद ही 2 एम्प का charger प्रोवाइड कर लेती, लेकिन उसकी फ़ोन की इनटेक ही उतनी है, इसलिए आपको 1 एम्प का charger ही प्रोवाइड किया गया है। लेकिन अगर आप उस फ़ोन में 1 एम्प से कम का यानी 0.5 एम्प का charger लगा दोगे तो फ़र्क ज़रूर पड़ेगा, क्योंकि जितना करंट डिज़ायर्ड है फ़ोन के अंदर एंटर करने के लिए उससे कम करंट एंटर कर रहा है। तो अगर 1 एम्प से जितना charger टाइम लेता था, फॉर एग्जाम्पल 1 घंटा लेता था, तो 0.5 से 2 घंटा लेगा। यानी सिंपल टर्म्स में आपको बताऊं तो 1 एम्प का charger 1 घंटे में 1000 मिली एम्प्स our का पावर बैकअप दे सकता है और 2 एम्प्स का charger एक 2000 मिली एम्प बैटरी को 1 घंटे में चार्ज कर देगा। यानी 4000 मिली एम्प्स our की बैटरी लगाओ तो 2 घंटे का टाइम लेगा 2 एम्प का charger. अब मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ। मेरे पास एक charger पड़ा हुआ है, एक सैम्पल charger और एक आफ्टर मार्केट charger है। अब देखिए, इस charger की अगर मैं रेटिंग्स पढ़ूँ तो इसमें लिखा है 2.4 एम्प फास्ट चार्ज प्रोटोकॉल, जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं।
अब देखिए, क्योंकि इसमें 2.4 amp fast charge protocol लिखा है, इसका मतलब ये मत समझ लीजिए कि आपको फ़ोन को बिल्कुल पता नहीं गोली की स्पीड से चार्ज कर देगा, आपका फ़ोन बहुत तेज़ चार्ज हो जाएगा या आपका बहुत कम टाइम में अपने फ़ोन को चार्ज कर लेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। जितना आपके फ़ोन की इंटेक होगी ये उतना ही चार्ज कर पाएगा। अगर आपका फ़ोन 1 amp से ज़्यादा करंट ले नहीं सकता तो ये कहाँ से आपके फ़ोन में ज़बरदस्ती बाकी के करंट घुसा देगा। आपके फ़ोन इंटेक ही उतनी, आपके फ़ोन की जो आईसी लगी है, charging आईसी, वो उतना ही करंट इंटेक करती है, तो उतना ही टाइम लगने वाला है कि आपको मतलब उस फ़ोन को चार्ज करने में। तो बेसिकली मैं ये कहता हूँ कि आप लोग जैसे आप फ़ोन खरीदते हो उसके बाद आपके कई लोगों के charger गुम हो जाते हैं, टूट जाते हैं वगैरह वगैरह, मतलब अप्रॉक्सीमेटली 60% लोग आफ्टर मार्केट charger फिर खरीदते हैं क्योंकि कंपनी के charger काफ़ी महंगे आते हैं। तो लोग क्या करते हैं, 1 amp का प्रीवियस charging पोर्ट दिया होता है तो उसमें 2 amp का charger लगा लेते हैं और फिर सोचते हैं कि यार बैटरी फास्ट चार्ज क्यों नहीं हो रही या बैटरी में इफेक्ट क्यों पड़ गया, फ़ोन हीट अप क्यों कर रहा है ये वो। तो मैं बस इतना कहना चाहता हूँ कि अगर आप आफ्टर मार्केट charger भी खरीदते हैं अपने पावर बैंक या अपने स्मार्टफोन के लिए, तो पहले देखिए कि आपकी जो स्मार्टफोन है पावर बैंक की स्पेसिफिकेशन जो है वो किस charger के लिए सपोर्टेड है, आपके फ़ोन में प्रीवियसली कौन सा charger आया था और अब आप कौन सा charger यूज़ कर रहे हैं। अगर अब आपने आफ्टर मार्केट charger में अपग्रेड किया है तो आप सिमिलर टाइप के charger को लिए जैसा आपको प्रीवियसली कंपनी से मिला था। वही केस पावर बैंक के साथ भी, जनरली पावर बैंक में वैसे 2 amp का ही होता है क्योंकि पावर बैंक की कैपेसिटीज़ हाई होती हैं, लेकिन स्मार्टफोन केस में ऐसा नहीं है। जिन जिन स्मार्टफोन की बैटरी छोटी छोटी होती है उनमें 1 amp का charger होता है और जिनकी बड़ी होती है उनमें 2 amp के charger होते हैं। तो मैं बस इतना कहना चाहता हूँ कि आप थोड़े एक्स्ट्रा पैसे देके ज़बरदस्ती 2 amp का charger मत लीजिए अनटिल एंड अनलेस आपको सच में उसकी ज़रूरत है। और ये आप ही जानते हैं कि आपके स्मार्टफोन की स्पेसिफिकेशंस क्या हैं और उसके हिसाब से आपको कौन सा charger लेना चाहिए। तो यार I hope कि आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छे से पसंद आ गया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक दीजिए और इस वीडियो को अपने आप बाकी सारे फ्रेंड्स रिलेटिव्स के साथ, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर कीजिए ताकि उनको भी इन सब चीज़ों के बारे में पता चले। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ रेड बटन को दबा के वो बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि जब भी मैं एक वीडियो अपलोड करूँ तो आपको सबसे पहले पता लग जाए। और अगर आपके इस टॉपिक के रिलेटेड कुछ भी क्वेरीज हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में ड्रॉप डाउन कर सकते हैं, मैं उनको रिप्लाई ज़रूर करूँगा। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। Let's meet in the next video, till then bye.